Hello my YouTube family, जय देवभूमि, जय uttarakhand. दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे इस नई वीडियो में। तो आपको आज ले चलता हूँ मैं sunset दिखाने और golu devta का मंदिर और क्या कहते हैं महादेव जी का मंदिर दिखाने। तो फ्रेंड वीडियो को लास्ट तक देखें और लाइक कमेंट शेयर। फ्रेंड जो लास्ट का सीन है उसे मिस मत करना प्लीज़, लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखना। तो चलते हैं। ये है महादेव जी का मंदिर, यहाँ पे महादेव फ़ोन बोलते हैं। और जब भी हम यहाँ से इस रास्ते से जाते हैं कहीं इधर उधर, तो हम इन पत्थरों पे अंगुली से अपने टीका लगाते हैं सर पे। और ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे शाम का नज़ारा देखिए, सूरज ढलने को है और आपको दिखाएंगे हम महादेव जी के पैर। तो चलिए दिखाते हैं आपको शिव शंकर भगवान के पैर। जो पैर थे उनके, उनके फुटप्रिंट यहाँ पे मौजूद हैं अभी भी पत्थरों पे, और इन्हीं पत्थरों को पूजा जाता है यहाँ पे। ये देखिए यहाँ पे है शिव शंकर के पैर। देखिए फ्रेंड गौर से देखिए, ये देखिए, और वो सामने है महादेव जी का मंदिर। तो महादेव जी के बाद अब हम आपको दिखाएंगे golu devta का मंदिर, जिसे हम dana golu devta बोलते हैं। कुछ ही दूरी पे ये मंदिर है। और यहाँ से देखिए फ्रेंड sunset का नज़ारा। और यहाँ से ये आ रखी है रोड, ये जो है पन्नोनोला से जो रोड आ रखी है, ये golu devta के मंदिर के सामने से होते हुए हमारे गांव को आ रखी है। और ये जा रहे हैं हम अभी, दिखाते हैं आपको उधर और करवाते हैं आपको दर्शन golu devta के। ये देखिए नया पेंट हो रखा है आजकल इसमें। और jai golu devta, कृपा बनाए रखना। और ये देखिए फ्रेंड, जो आजकल ये मंदिर का परिसर बन रखा है, ये आजकल में ही बन रखा है नया। ये कोटली ग्राम के जो प्रधान जी हैं उन्होंने बना रखा है। जो वर्तमान में प्रधान जी हैं कमल राणा जी, उनको मैं दिल से धन्यवाद देना चाहूँगा, क्योंकि उन्होंने एक बहुत अच्छा काम किया। इस काम को देख के बहुत ही अच्छा लगा और आशा करते हैं कि वो ऐसे ही काम आगे भी करते रहें। और ये देखिए गोलजू का मंदिर।
ये है डाना गोलजू का मंदिर। जो बगल में छोटा सा आपको मंदिर दिखाई दे रहा है गोलजू के, वो है मसान देवता का मंदिर। गोलजू के साथ मसान देवता रहते हैं हर जगह। और ये है धर्मशाला। यहाँ पे हमें एक छिपकली दिखाई दी, ये देखो काफ़ी बड़ी छिपकली है, भाग भी नहीं रही है। ये देखिए अब भाग गई, मैं कैमरा पास लेके गया तो भाग गई। अब आपको दिखाते हैं पीछे साइड का व्यू इसके। और ये देखिए चारों तरफ उन्होंने दीवार लगा के उस पर जो सीमेंट का प्लास्टर किया है वो काफ़ी अच्छा किया है, क्योंकि कभी पूजा वगैरह आती है यहाँ पे तो बैठने के लिए बहुत बढ़िया बना दिया। और यहाँ पे देखो जब पूजा आती तो यहाँ पे खाना बनता है। ये देखिए ये पीछे की साइड का व्यू है। और ये देखिए फ्रेंड, जो यहाँ से शाम का नज़ारा दिखता है वो कुछ ऐसा दिखता है, sunset बहुत ही प्यारा। जो ये मंदिर है ये काफ़ी हाइट में है, तो इसलिए यहाँ से जो sunset का नज़ारा है वो काफ़ी प्यारा दिखता है। चारों तरफ देख रहे हो चीड़ के हरे हरे पेड़ हैं और आसमान में बादल छाए हुए हैं और उन्हीं बादलों के बीच सूर्य देवता ढलने को हैं। तो फ्रेंड, अगर आपको मेरी नेचर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और कमेंट और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फैमिली मेम्बर फ्रेंड को। तो फ्रेंड थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।